शिरी शिवाई नमस्तु भ्यम हरहर महादेव दो अगस्त को है शावन का मंगलवार और तिती है शावन शुकल पंशमी साथ में नाक पंशमी भी है मतलब काफी अच्छे योग बन रहे हैं और इस दिन के तीन विशेश उपाई आपको वीडियो में बता रहे हैं जो आपको सिर्फ दो अगस्त को करना है मतलब कल के दिन करना है सभी उपाई गुरुजी पंडी पदी मिश्टा जी के बताए उपाई हैं और उपाईयों को हम वीडियो में करके भी दिखाएंगे ताकि आप वो आसानी से समझ सकें वे तीन उपाई जान लेते हैं कौन-कौन से हैं पहला उपाई है विभा में देरी लोकरी प्राप्ती के लिए और अटके हुए कारे विशेश उपाई और दूसरा उपाई है सावन में शमी पत्र का विशेश उपाई और तीस रुपाई के बारे में हम बात करेंगे सावन नाक पंचमी का विशेश उपाई ये तीन उपाई जैसे कि आपको पता है सावन में की गई पूजा अर्शिना का फल आपको हजारों लाकों गुना होकर प्राप्त होता है और ऐसे में एक मंगलवार का विशेश उपाय है तो आपको इस सावन के मंगलवार को करना ही है ये धतूरे को फोड़ने वाला उपाय है ये उपाय गुरुजी ने नवकरह शिव महपुराण में बताया था जो कि हैदरबाद में हुई थी अगर आपके विभा में देरी हो र देना है इसके अंदर का जो फल है वो शिवलिंग पर अरपित कर देना है आप इस धतूरे को फोड़ने के लिए किसी भी प्रकार से फोड़ सकते हैं हमने चाकू का उपयोग किया है इसको बीच से कट कर दिया है और धतूरे के अंदर का फल निकाल लिया है धतूरे के और नाक पंचमी में शमी पत्र वाला उपाय बताया है जिससे जानकारी हम आपको इस वीडियो में दे रहे हैं आपको भोले नात की शीवलिंक पर शमी पत्र अर्पित करना है और आस्तिक मुनी का नाम लेकर शमी पत्र को वापस उठाकर अपने घर ले आना है इसके बाद इ कीचे के अंदर सर्फ प्रवेश नहीं करेगा शमी पत्र में शिवजी की पांच पुत्री जया विशेहरा सामरीवारी दोतली और देव इनका तेज समाहित हो जाता है जो हमारे घर की रक्षा करती हैं तीसरा उपाय है यह उपाय की जानकारी गुरुजी ने 16 जुलाई करदें के शुलाई को अर्पित करदें यह उपाय को सावन नाक पंचं मी को अरपित करना है जितल मतलब पंचं मी तीथी तिस परभवे membנति होगई होती है गर्वे में चान्थ हुए वेकिती रहते हैं जिनको धुच्शांत को सर पीरी ओनी मिलिए हो प्रेति योनी मिली है वो मुक्त हो जाता है सावन की पंचमी के 김े जल अर्पित कर देने से साथ ही नाख पंचमी कि दिन एक लोटा भी ज़ल यहां आर्पित कर देते हैं सstory में भी हमारए हुआज कोई जीव तढ़ रहा हो उसको मुक्ति नहीं मिल रही हो तो नाक पंचमी के दिन जलार्पित कर देने से उसे मुक्ती मिल जाती है और जब भी आप कोई उपाय करें तो श्री शिवाय नमस्तों पर मनकज़ा आप जरूर करें अगर आप कोई वीडियो थोड़ा प्यूगी लगा हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज